अरे हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज के हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं जीटीएल इंफ्रा के बारे में। देखो, मैं आपको स्पेसिफिकली बता देता हूं कि जीटीएल इंफ्रा पर स्पेसिफिक कोई बड़ी न्यूज़ तो हाल फिलहाल निकल कर आई नहीं है, लेकिन जितना भी हो सकता है मैं आपको एक्स्ट्रा चीज़ें प्रोवाइड करवाने का ट्राई कर रहा हूँ, सो डैट अगर आपने अपने पोर्टफोलियो में इसको इंक्लूड किया है या फिर आप इसमें इन्वेस्टमेंट करने का सोच रहे हो तो आपकी ज़्यादा से ज़्यादा हेल्प हो सके और जितना ज़्यादा डेटा आपके पास रहेगा उतनी ज़्यादा अच्छी स्ट्रैटेजी जो है वो आप यहाँ पर बना पाओगे। तो मैं आपको ट्राई करूँगा कि इस वीडियो में मैक्सिमम चीज़ें प्रोवाइड करवा सकूँ, एक एनालिसिस के थ्रू आपको बता सकूँ कि आखिर इस स्टॉक का फ्यूचर जो है वो कैसा रह सकता है। बस आपसे एक हेल्प की रिक्वायरमेंट है, वो ये है कि आप प्लीज़ वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करें और अगर आप चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखो, मार्केट के बारे में मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ, मार्केट में आज काफ़ी ज़्यादा वॉलेटिलिटी थी, लेकिन जो क्लोजिंग हुई है वो नेगेटिव हुई है। लगभग 270 पॉइंट सेंसेक्स में, 70 पॉइंट निफ्टी 50 में देखने को मिली है। वहीं निफ्टी बैंक में 121 पॉइंट और मिड कैप में 44 पॉइंट्स की जो गिरावट है वो देखने को मिली है। वहीं अगर हम बात करें तो यहाँ पर आज के दिन के जो टॉप गेनर रहे हैं, सेरा सैनिटरी आज इसमें 10% का मूवमेंट था, रेल टेल में 10% का मूवमेंट था, टीटागढ़ में आज साढ़े पाँच छः परसेंट, आर बी एन एल में आज पाँच छः परसेंट तक की उछाल देखने को मिली। यानी कि रेलवे सेक्टर के स्टॉक आज काफ़ी अच्छी तरीके से मोमेंटम दिखाते हुए नजर आए हैं पॉजिटिव साइड डायरेक्शन में। वहीं जो कल के दिन के टॉप गेनर थे मोस्टली आज के दिन के टॉप लूज़र हैं, जैसे कि Chambal fertilisers, garden reach, Rashtriya chemicals और जी एन एफ सी। ये क-, इनमें से दो स्टॉक्स कल के दिन के टॉप गेनर देखने को मिल रहे थे और आज के दिन के टॉप लूज़र हैं। कमेंट में मुझे ये बताइए कि इन आठों स्टॉक में से आपके पास इस टाइम पर पोर्टफोलियो में कौन से स्टॉक्स हैं। बात करें जीटीएल इंफ्रा के बारे में तो जीटीएल इंफ्रा में आज 5% का सर्किट फिर से लगा है और आज यहाँ पर जो चीज़ें देखने को मिली हैं वो ये है कि आज मार्केट ओपनिंग से ही, प्री मार्केट से ही इसमें आज आपको 5% का सर्किट देखने को मिला है। 2.58 ओपन हाई लो सब कुछ आपको यही देखने को मिल रहा है, यानी कि आज जो है वो आपको पॉइंट वन टू, अ, रुपीस का जो है वो मोमेंटम देखने को मिल रहा है। पिछले 5 दिन का जो आपको रिटर्न प्रोफाइल देखने को मिल रही है वो ये है कि हर दिन स्टेप्स बने हैं, यानी कि अपर सर्किट लगा है और पिछले 5 दिन में जो आपको रिटर्न्स मिले हैं वो बने हैं लगभग साढ़े तेईस परसेंट के आसपास के, क्योंकि 5 दिन में अगर 5% का सर्किट लगता है तो 25%, लेकिन जो सर्किट लिमिट है वो 4.68 समथिंग रहती है। तो इस वजह से यहाँ पर आपको जो मोमेंटम है 23.44 पर आपको देखने को मिल रहा है।
अब मैं आपके लिए एक रिसर्च रिपोर्ट लेकर आया हूँ जिसमें कुछ चीज़ें जो हैं आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि एक डैशबोर्ड है जिसमें अभी जो है वो सेल और स्ट्रॉन्ग सेल के बीच में इसकी जो रिकमेंडेशन है वो आ रही है। अब इसके पीछे के रीजंस भी बताए गए हैं कि आखिर जो सेल की रिकमेंडेशन है वो क्यों है। तो सबसे पहला पॉइंट जो निकल कर आता है वो ये है कि नेगेटिव बुक वैल्यू है। नेगेटिव बुक वैल्यू के साथ साथ इसके जो लॉन्ग टर्म फंडामेंटल्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा वीक है और उस वजह से ही अगर आप देखते हो तो ये पहला पॉइंट बन जाता है जिसमें अगर आप लॉन्ग टर्म के हिसाब से सोच कर चल रहे हो तो एक अच्छी कॉल नहीं साबित हो सकती। वहीं जो पिछले क्वार्टर के रिजल्ट्स आए वो नेगेटिव रिजल्ट्स देखने को मिले। Debt to equity ratio highest रहा, डेटर्स टर्नओवर रेशियो लोएस्ट रहा, नेट सेल्स भी लोएस्ट रही। वहीं जैसे कि रिस्की काफ़ी ज़्यादा, ये तो मैंने स्टार्टिंग से आपको बताया, नेगेटिव बुक वैल्यू है तो इस वजह से अगर आप देखते हो तो ये शेयर बहुत ज़्यादा रिस्की बन जाता है। और फिर अगर हम चौथे पॉइंट्स के बारे में बात करें तो वो है प्रमोटर्स की जितनी भी होल्डिंग है, लगभग इसकी होल्डिंग है 3.68% की, और वो पूरी की पूरी होल्डिंग जो है प्लेज्ड है, जिस वजह से सारे के सारे पॉइंट्स जो हैं वो बन जाते हैं नेगेटिव, और इसी वजह से जो कॉल है वो बन रही है सेल की। इसमें अगर हम यहाँ पर बात करते हैं कि जो इस पर्टिकुलर सेक्टर के स्टॉक्स हैं उनमें कुछ ऐसे स्टॉक्स हैं जैसे कि जो पॉजिटिव मोमेंटम दिखाते हुए, दो ऐसे स्टॉक्स हैं जो फ्लैट दिखाते हुए नजर आए हैं, कुछ ऐसे स्टॉक्स जो नेगेटिव हैं जैसे कि इंडस टावर आपको यहाँ पर पॉजिटिव नज़र आ रहा है, स्कोर भी सही है। आईटीआई नेगेटिव स्कोर के साथ है, एफिल इंडिया पॉजिटिव स्कोर के साथ है, ठीक है, तो ये भी इसी सेक्टर से रिलेटेड स्टॉक्स हैं। वहीं अगर हम अभी टेक्निकल्स के हिसाब से बात करते हो तो ये काफ़ी ज़्यादा बुलिश नज़र आ रहा है, जिसमें M A C D weekly monthly bullish है, आर एस आई बियरिश आ गया है, मंथली पर कोई सिग्नल नहीं है, बॉलिंजर बैंड बुलिश नज़र आ रहा है और मूविंग एवरेज बुलिश नज़र आ रहा है, के एस टी बुलिश नज़र आ रही है। दोनों चीज़ें यहाँ पे माइल्डली बुलिश हैं, यानी कि ओवरऑल चीज़ें जो है वो काफ़ी ज़्यादा बुलिश नज़र आ रही हैं, जिसकी वजह से ही अगर आप यहाँ पर देखते हो तो कॉन्टीन्यूसली अभी आपको सर्किट लगते हुए नज़र आ रहे हैं। बाकी कुछ की फैक्टर्स अगर मैं आपको दिखाऊं जिससे आपको और ज़्यादा आइडिया लगेगा, सेल्स ग्रोथ नेगेटिव रही है, ई बी I T growth सत्रह परसेंट की है, E B I T to interest negative है, debt to E B I T है ये देखो कितना ज़्यादा हायर साइड पे है, डेट टू इक्विटी कितना हायर साइड पे है। साथ के साथ अगर आप देखो प्लेज्ड शेयर हंड्रेड परसेंट है, इंस्टीट्यूशनल होल्डिंग्स फोर्टी थ्री परसेंट है, जिसमें मैंने कल की वीडियो में आपको बताया था कि किन किन पी एस यूज़ कंपनी ने इस पर्टिकुलर सेक्टर में, इस पर्टिकुलर स्टॉक में जो है वो अपनी होल्डिंग्स बनाई हुई है, तो वो आपको जानना है तो प्रीवियस वीडियो आप देख लेना, उसमें हम लोगों ने डिटेल में इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न पर बात करी है। अब कंपनी की जो क्वालिटी है अगर हम पीएस के साथ कंपेयर करते हैं तो देखो एच एफ सी एल की क्वालिटी एवरेज नज़र आती है, एफएल इंडिया आप सभी को पता है बेहतरीन कंपनी है, रेल टेल आपको अच्छी नज़र आती है, ब्लैक बॉक्स आपको एवरेज नज़र आती है, G T L infra below average है और उसके पीछे के रीजंस अभी हम लोगों ने डिस्कस करे हैं कि आखिर इसकी जो क्वालिटी है वो क्यों अच्छी नहीं है या फिर ख़राब क्यों है, उसके पीछे के रीजंस जो हैं वो अभी हम लोग ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। कुछ की फैक्टर्स और मैं आपको दिखाऊं तो और आइडिया लगेगा। पी रेशियो नेगेटिव में है, price to book value negative में है, E V to E V I T यहाँ पर इतना देखने को मिल रहा है, ई वी टू सेल्स चार परसेंट ही है, डिविडेंड यील्ड है नहीं है, आर ओ सी ही नेगेटिव है, आर ओ ई नेगेटिव है। यानी कि ओवरऑल अगर आप इस स्टॉक को ये समझ के अपने पोर्टफोलियो में इंक्लूड कर रहे हो कि मेजर एलोकेशन इसमें कर देंगे, तो ये गलती तो मेरे ख्याल से आपको बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए। लेकिन हाँ, तो क्या बिल्कुल ही इसमें ख़रीदारी नहीं करनी चाहिए, तो ऐसा भी नहीं है। ये केवल उस टाइप का स्टॉक बन सकता है जो कि आपके पोर्टफोलियो में एक छोटा सा हिस्सा बन के रह सकता है, जहाँ से अगर आपको वो पूरा पैसा डूब भी जाता है तो भी आपके पोर्टफोलियो और फाइनेंशियल हेल्थ पे कोई बहुत बड़ा इम्पैक्ट ना पड़े। तो उस लिहाज से आप इसमें बाइंग ईजिली कर सकते हो। अदरवाइज़ रिटर्न्स के बेसिस पे तो आपको ये हर किसी स्टॉक के साथ टक्कर दे सकता है। यहाँ पर एक हफ्ते में बीस बाईस परसेंट, एक महीने में बासठ परसेंट, तीन महीने में साठ परसेंट, छः महीने में एट्टी फाइव, वाई टी डी सौ परसेंट के रिटर्न्स हैं। एक साल में तीन गुना पैसा हुआ है, दो साल में दो गुना पैसा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको रिटर्न प्रोफाइल में कोई भी दिक्कत नज़र नहीं आएगी। तो ये थी मेरी छोटी सी कवरेज इस पर्टिकुलर स्टॉक पर। आप मुझे अपने ओपिनियंस जो है वो ज़रूर बताइए कि आपको ये कवरेज कैसी लगी। फिलहाल वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। धन्यवाद।